दोस्तो आज की वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको धन्यवाद कहना चाता हूं क्यूंकि आप लोगों की वज़ा से आज हमने एक मिलियन सब्सक्राइबर्स पूरे कर ली हैं ये सब आपके प्यार की वज़ा से ही हो पाया है मैं आप सबको तहे दिल से शुक्रिया कहता हूं और आप हमें कबसे देख रहे हैं ये हमें कमेंट में जरूर बताए तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तो जब सारी दुनिया बोले कि आप हार मानलो आप से ये काम नहीं हो सकता तो खुद से कहना कि एक बार और कोशिश करते हैं मैं ये कर सकत कि किसी भी इंसान की विल्बावर और उसके पक्के डिसीजन उसे भिकारी से राजा बना सकते हैं और दोस्तो वही लोग अपनी मंजिल पर पहुँचते हैं जिने अपने कदमों पर विश्वास होता है जो किसी के कहने पे अपने रास्ते नहीं बदलते क्यूंकि दर्द, गम, डर जो भी है बस तेरे अंदर है खुद के बनाए पिंजरे से बाहर निकल तू भी एक सिक अंदर है और दोस्तो याद रखना कि जिन्दगी में आप कितनी बार हारे ये कोई माईने नहीं रखता माईने ये रखता है कि आप कितनी बार गिर कर उठे हो और आगे बढ़ते रहे हो और दोस्तो जीवन में गिरना भी अच्छा है उकात का पता चलता है बढ़ते हैं जब हाथ आपको उठाने को तो अपनों का पता चलता है और दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना कि जब तक आप अपनी समस्याओ एवं कठिनाईयों की वज़ा दूसरों को मानते रहेंगे तब तक आप अपनी समस्याव एवं कठीनाईयों को कभी मिटा नहीं सकते आपकी लाइफ में आने वाली किसी भी समस्या का दोश दूसरों पर मत दो क्यूंकि इससे आप अंदर से कमजोर हो जाते हैं अगर आप हर समस्या को खुद की मानोगे तो ये जरूर आपको स्ट्रोंग बनाएगी क्योंकि दुनिया की कोई परेशानी आपके सहास से बड़ी नहीं हो सकती और दोस्तों यदि किसी काम को करने में डर लगे तो याद रखना कि ये संकेत है कि आपका काम वाक्यी बहादूरी से भरा हुआ है और पतजड हुए बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं आते ठीक उसी तरह परेशानी और कठिनाए सहे बिना इनसान के अच्छे दिन नहीं आते और अपने सपनों को हासिल करने के लिए समस्दार नहीं पागल बनो और जीवन में बड़ा बनने के लिए सिर्फ किताबों में मत खो जाना क्यूंकि असली जिन्दगी के सबक याद रखने पड़ते हैं मनजिलों तक पहुँचने के लिए और किताबों की एहमियत अपनी जगा हैं सबको वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं और जिन्दगी में मुकाम वही हासिल करो कि जिस दिन आप हारो उस दिन जीतने वाले से जादा आपकी हार के चर्चे हो और जीवन में जो करना है जल्दी करना क्यूंकि अगर आप समय लगाओगे ये तै करने में कि आपको क्या करना है तब तक समय तै कर लेगा कि आपका क्या करना है और साइकिल और जिन्दगी तभी भैतर चल सकती है जब दोनों में चैन हो और दोस्तो एक समझने वाली बात है कि अंदाजा ताकत का लगाया जा सकता है मगर किसी के होसले का नहीं और जिस दिन आप अपने हसी के मालिक खुद बन जाओगे उस दिन के बाद आपको कोई रूला नहीं सकता और जीवन में हमेशा सच बोलो क्यूंकि सत्ते उस शेर की तरह है जिसे बचाने की जरूरत नहीं इसे खुला चोड़ दो ये अपनी सुरक्षा खुद कर लेगा और दोस्तो दिल पे ना लीजिये अगर कोई आपको बुरा कहे ऐसा कोई नहीं है जिसे हर शक्स अच्छा कहे क्यूंकि इस दुनिया में आपको बहुत से लोग मिलेंगे जो आपके अंदर कमिया निकालते ही रहेंगे इसलिए लोगों की इतनी कदर भी ना करो कि लोग तुमें मतलबी समझने लगे और दोस्तो निंदा उसी की होती है जो जिंदा है मरने के बाद तो सिर्फ तारीफ होती है और जीवन में पहले अपने किरदार को बड़ा बनाएं बैंक बैलेंस को बाद में क्यूंकि पैसा हैसियत बदल सकता है औकात नहीं और कहते हैं कि जोट के पाउ नहीं होते मगर फिर भी चलता बहुत है इसलिए उस इनसान से कभी जोट मत बोलो जिसे आपके जोट पर भी विश्वास हूँ और जिंदगी के सफर में बस इतना ही सबक सीखा है कि सहारा कोई कोई देता है मगर धक्का देने को हर शक्स तैयार रहता है और दोस्तो अंत में एक बात कहना चाहता हूँ कि परशंसा से पिघलना मत और आलोजना से उबलना मत तो दोस्तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंड में जरूर बताना और इस वीडियो को एक लाइक करना मत भूलना तो दोस्तों मैं मिलूँगा आप सबसे अगली वीडियो में तब तक के लिए मोटिवेशनल मंत्रा साइनिंग आफ